प्रकृति के संरक्षण के लिए सबसे पहला कदम तो यही उठना आवश्यक है कि दुनिया के प्रत्येक देश के प्रत्येक व्यक्ति को यह मन में ठान लेना चाहिए कि प्रकृति के संरक्षण की जो वह बातें करते हैं, उसमें उनकी कथनी और करनी में भेद नहीं दिखना चाहिए, अंतर नहीं दिखना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कागज़ों में कुछ है और है, ज़ुबान पर कुछ और है और धरातल में और प्रकृति में कुछ और है। ऐसा जब तक होगा तब तक हमें इन अभियानों में सफलता नहीं मिल सकती और इन अभियानों में सफलता पाने के लिए हमें ईमानदार होना होगा।